दोस्तों, पिछले सत्र में हमने देखा कि एक सर्वसमिका क्या होती है। हमने यह सर्वसमिका भी देखी। अब इस सत्र में हम कुछ उदाहरण देखेंगे और समझेंगे कि इस सर्वसमिका को कैसे लागू किया जाता है। क्या आप 1015 के वर्ग का मान निकाल सकते हैं? यह सर्वसमिका ऐसी बड़ी संख्याओं का मान निकालना सरल कर देती है। हमारा पहला कदम इस बड़ी संख्या को दो सरल संख्याओं के योग में विभाजित करना होगा। तो 1015 को 1000 और 15 के योग के बराबर लिखा जाएगा। अब आइए इस सर्वसमिका का इस्तेमाल करें। चलिए a को 1000 और b को 15 के बराबर मानते हैं। तो अब हम अपनी सर्वसमिका का इस्तेमाल करके इसका विस्तार कर सकते हैं। तो a वर्ग 1000 वर्ग बनता है। इस प्रकार 2ab यह बनता है और b वर्ग यह बनता है। तो और सरल करने पर हमें यह मिलेगा। तो हम देखते हैं कि इस सर्वसमिका का इस्तेमाल करके हम किसी संख्या का वर्ग सरलता से निकाल सकते हैं। आइए अगले उदाहरण के ओर बढ़ें। क्या आप इस व्यंजक के वर्ग का मान निकाल सकते हैं? पहले की तरह यह सर्वसमिका यहाँ भी हमारी मदद करेगी। पर अब हमें a और b किसके बराबर लेनी चाहिए? यहाँ हम a को 5x और b को 7y के बराबर मानेंगे। तो 5x योग 7y का वर्ग इसके बराबर होगा। आगे और सरल करने पर हमें अपने अंतिम उत्तर के रूप में यह मिलेगा। अब इसे और सरल नहीं किया जा सकता है क्योंकि यहाँ समान पद नहीं है। तो हमने देखा कि हम एक व्यंजक का वर्ग निकालने के लिए भी इस सर्वसमिका का इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए एक अंतिम उदाहरण देखें। क्या आप 3xy योग z का वर्ग निकाल सकते हैं? बिल्कुल सही। हम फिर से इस सर्वसमिका का इस्तेमाल करेंगे। पर अब हम a और b की जगह क्या लिखेंगे? इस सर्वसमिका में हम a को 3xy और b को z के बराबर मान सकते हैं। तो अब दाएं पक्ष में हमें 3xy वर्ग जोड़ 2 गुणा तीन एक्स वाई गुणा z जोड़ z वर्ग मिलता है। आगे और सरल करने पर हमें 9x वर्ग y वर्ग जोड़ 6xyz जोड़ z वर्ग मिलता है।
तो दोस्तों, इस सत्र में हमने देखा कि इस सर्वसमिका को कैसे लागू किया जाता है। अगले सत्र में हम कुछ आम गलतियों को देखेंगे जो इस सर्वसमिका के इस्तेमाल करते वक्त हो सकती है।